जय श्री राधे भक्तों, आज हम आपके लिए यहाँ पर लेकर आए हैं त्रैलोक्यविजय श्रीकृष्ण कवच, जिसे भगवान शिव जी ने रत्न पर्वत के निकट स्वयं प्रभा नदी के तट पर परिजात वन के मध्य स्थित आश्रम में लोकों के देवता माधव के समक्ष परशुराम जी को ये कवच प्रदान किया था। ये कवच हम आपके लिए यहाँ पर लेकर आए हैं हिंदी अर्थ के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। त्रैलोक्य विजयस्यास्य कवचस्य प्रजापतिः ऋषिश्छन्दश्च गायत्री देवो रासेश्वरः स्वयं। त्रैलोक्य विजय प्राप्तौ विनियोगः प्रकीर्तितः। अर्थात इस त्रैलोक्य विजय कवच के प्रजापति ऋषि हैं, गायत्री छंद हैं, स्वयं रासेश्वर देवता हैं और त्रैलोक्य की विजय प्राप्ति में इसका विनियोग कहा गया है। परात्परम च कवचम त्रिषु लोकेषु दुर्लभम प्रणवो मे शिरः पातु श्री कृष्णाय नमः सदा। यह परात्पर कवच तीनों लोकों में दुर्लभ है। ओम श्री कृष्णाय नमः सदा मेरे सिर की रक्षा करें। सदा पायात कपालम कृष्णाय स्वाहेति पंचाक्षरः कृष्णेति पातु नेत्रे च कृष्ण स्वाहेति तारकम। अर्थात कृष्णाय स्वाहा ये पंचाक्षर सदा कपाल को सुरक्षित रखे, कृष्ण नेत्रों की तथा कृष्णाय स्वाहा पुतलियों की रक्षा करें। हरे नमः इत्येवं भ्रूलतां पातु मे सदा ओम गोविंदाय स्वाहेति नासिकां पातु संततम। अर्थात हरे नमः सदा मेरे भ्रकुटियों की रक्षा करें, ओम गोविंदाय स्वाहा मेरे नासिका की सदैव रक्षा करें। गोपालाय नमो गंडौ पातु मे सर्वतः सदा ओम नमो गोपांगनेशाय कर्णौ पातु सदा मम। अर्थात गोपालाय नमः मेरे गंड स्थानों की सदा सब ओर से रक्षा करें। ओम गोपांगनेशाय नमः सदा मेरे कानों की रक्षा करें। ओम कृष्णाय नमः शश्वत पातु मेधर युग्मकम ओम गोविंदाय स्वाहेति दंतावलिम में सदावतु। अर्थात ओम कृष्णाय नमः निरंतर मेरे दोनों होठों की रक्षा करें। ओम गोविंदाय स्वाहा सदा मेरे दंत पंक्तियों की रक्षा करें। ओम कृष्णाय दंतरंध्रम दंतोर्ध्व क्लीम सदावतु ओम श्री कृष्णाय स्वाहेति जीविका पातु सदा मम। अर्थात ओम कृष्णाय नमः दांतों के छिद्रों की तथा क्लीम दांतों के ऊर्ध्व भाग की रक्षा करे। ओम श्री कृष्णाय स्वाहा सदा मेरी जिह्वा की रक्षा करें।
रासेश्वराय स्वाहेति तालुकाम पातु मे सदा। राधिकेशाय स्वाहेति कंठम पातु सदा मम। अर्थात रासेश्वराय स्वाहा सदा मेरे तालु की रक्षा करें। राधिकेशाय स्वाहा सदा मेरे कंठ की रक्षा करें। नमो गोपांगनेशाय वक्षः पातु सदा मम। ओम गोपेशाय स्वाहेति स्कंधम पातु सदा मम। अर्थात गोपांगनेशाय नमः सदा मेरे वक्षस्थल की रक्षा करें। ओम गोपेशाय स्वाहा सदा मेरे कंधों की रक्षा करें। नमः किशोर वेशाय स्वाहा पृष्ठम सदावतु उदरम पातु मे नित्यम मुकुंदाय नमः सदा। ओम ह्रीं क्लीं कृष्णाय स्वाहेति करो पादौ सदा मम। ओम विष्णवे नमो बाह्ययुग्मं पातु सदा मम। अर्थात नमः किशोर वेशाय स्वाहा सदा पृष्ठभाग की रक्षा करें। मुकुंदाय नमः सदा मेरे उदर की तथा ओम ह्रीं क्लीं कृष्णाय स्वाहा सदा मेरे हाथ पैरों की रक्षा करें। ओम विष्णवे नमः सदा मेरे दोनों भुजाओं की रक्षा करें। ओम ह्रीं भगवते स्वाहा नखरम पातु मे सदा। ओम नमो नारायणेति नखरंध्रम सदावतु। अर्थात ओम ह्रीं भगवते स्वाहा सदा मेरे नखों की रक्षा करें। ओम नमो नारायणाय सदा नख छिद्रों की रक्षा करें। ओम ह्रीं ह्रीं पद्मनाभाय नाभिं पातु सदा मम। ओम सर्वेशाय स्वाहेति कंकालम पातु मे सदा। अर्थात ओम ह्रीं ह्रीं पद्मनाभाय नमः सदा मेरे नाभि की रक्षा करें। ओम सर्वेशाय स्वाहा सदा मेरे कंकाल की रक्षा करें। ओम गोपीरमणाय स्वाहा नितंबम पातु मे सदा। ओम गोपीरमनाथाय पादौ पातु सदा मम। अर्थात ओम गोपीरमणाय स्वाहा सदा मेरे नितंब की रक्षा करें। ओम गोपीरमणनाथाय स्वाहा सदा मेरे पैरों की रक्षा करें। ओम ह्रीं श्रीं रसिकेशाय स्वाहा सर्वं सदावतु। ओम केशवाय स्वाहेति मम केशान सदावतु। अर्थात ओम ह्रीं श्रीं रसिकेशाय स्वाहा सदा मेरे सर्वांगों की रक्षा करें। ओम केशवाय स्वाहा सदा मेरे केशों की रक्षा करें। नमः कृष्णाय स्वाहेति ब्रह्मरंध्रम सदावतु। ओम माधवाय स्वाहेति लोमानी में सदावतु। ओम ह्रीं श्रीं रसिकेशाय स्वाहा सर्वम सदावतु। अर्थात नमः कृष्णाय स्वाहा सदा मेरे ब्रह्मरंध्र की रक्षा करें। ओम माधवाय स्वाहा सदा मेरे रोमों की रक्षा करें। ओम ह्रीं श्रीं रसिकेशाय स्वाहा मेरे सर्वस्व की सदा रक्षा करें।
परिपूर्णतमः कृष्णः प्राच्यां मां सर्वदावतु स्वयं गोलोकनाथौ मामाग्नेयां दिशि रक्षतु। अर्थात परिपूर्णतम श्री कृष्ण पूर्व दिशा में सर्वदा मेरी रक्षा करें, स्वयं गोलोकनाथ अग्निकोण में मेरी रक्षा करें। पूर्ण ब्रह्म स्वरूपश्च दक्षिणे मां सदावतु, नैऋत्यां पातु मां कृष्णः, पश्चिमे पातु मां हरि। अर्थात पूर्ण ब्रह्म स्वरूप दक्षिण दिशा में मेरी रक्षा करें, श्री कृष्ण नैऋत्य कोण में मेरी रक्षा करें, श्री हरि पश्चिम दिशा में मेरी रक्षा करें। गोविंद पातु मां शश्वत वायव्यां दिशि नित्यशः, उत्तरे मां सदा पातु रसिकानां शिरोमणिः। अर्थात गोविंद वायव्य कोण में निरंतर नित्य मेरी रक्षा करें, रसिक शिरोमणि उत्तर दिशा में सदा मेरी रक्षा करें। ऐशान्यां मां सदा पातु वृंदावन विहारकृत, वृंदावनी प्राणनाथः पातु मामूर्ध्वदेशतः। अर्थात वृंदावन विहार कृत सदा ईशान कोण में मेरी रक्षा करें, वृंदावनी के प्राणनाथ ऊर्ध्व भाग में मेरी रक्षा करें। सदैव माधवः पातु बलिहारी महाबलः, जले स्थले चांतरिक्षे नृसिंह पातु मां सदा। अर्थात महाबली बलिहारी माधव सदैव मेरी रक्षा करें, नृसिंह जल स्थल तथा अंतरिक्ष में सदा मुझे सुरक्षित रखें। स्वप्ने जागरणे शश्वत पातु मां माधवः सदा, सर्वांतरात्मा निर्लिप्तो रक्ष मां सर्वतो विभु। अर्थात माधव सोते समय तथा जागृत काल में सदा मेरा पालन करें और जो सबके अंतरात्मा निर्लेप और सर्वव्यापक हैं वे भगवान सब ओर से मेरी रक्षा करें। त्रैलोक्यविजय श्रीकृष्ण कवच फलश्रुति। इति ते कथितं वत्स सर्वमंत्रौघ विग्रहं त्रैलोक्य विजयं नाम कवचम परम अद्भुतम। वत्स, इस प्रकार मैंने त्रैलोक्य विजय नामक कवच जो परम अनोखा और समस्त मंत्र समुदाय का मूर्तमान स्वरूप है तुम्हें बतला दिया। मया श्रुतम कृष्ण वक्त्रात् प्रवक्तव्यम न कस्यचित्, गुरुंभ्यर्च्य विधिवत कवचम धारयेत्तु यः, कंठे वा दक्षिणे बाहौ सोऽपि विष्णुर्न संशयः, स च भक्तौ वसेद यत्र लक्ष्मीर्वाणी वसेत्तत्। अर्थात मैंने इसे श्री कृष्ण के मुख से श्रवण किया था, इसे जिस किसी को नहीं बतलाना चाहिए। जो विधिवत गुरु पूजन करके इस कवच को गले अथवा दाहिनी भुजा में धारण करता है वह भी विष्णु तुल्य हो जाता है, इसमें कोई संशय नहीं। वह भक्त जहां रहता है वहां लक्ष्मी जी और सरस्वती जी निवास करती हैं।
यदि स्यात् सिद्ध कवचौ जीवन मुक्तौ भवेत्तु सः निश्चितं कोटिवर्षाणां पूजायाः फलमाप्नुयात्। अर्थात यदि उसे कवच सिद्ध हो जाता है तो वह जीवन मुक्त हो जाता है और करोड़ों वर्षों की पूजा का फल प्राप्त हो जाता है। राजसूय सहस्त्राणि वाजपेय शतानि च अश्वमेधायुतान्येव नरमेधायुतानि च महादानानि यान्येव प्रादक्षिण्यं भुवस्तथा त्रैलोक्य विजयस्यास्य कलां नार्हन्ति षोडशीम्। अर्थात हजारों राजसूय, सैकड़ों वाजपेय, दस हजार अश्वमेध, संपूर्ण महादान तथा पृथ्वी की प्रदक्षिणा, ये सभी इस त्रैलोक्य विजय कवच की सोलहवीं कला की भी समानता नहीं कर सकते। व्रतोपवास नियमं स्वाध्यायध्ययनं तपः स्नानं च सर्वतीर्थेषु नास्यार्हन्ति कलामपि। अर्थात व्रत उपवास का नियम, स्वाध्याय, अध्ययन, तपस्या और समस्त तीर्थों में स्नान, ये सभी इसकी एक कला को भी नहीं पा सकते। सिद्धित्वममरत्वं च दास्यत्वं श्रीहरेरपि यदि स्यात् सिद्ध कवचः सर्वं प्राप्नोति निश्चितम्। अर्थात यदि मनुष्य इस कवच को सिद्ध कर ले तो निश्चय ही उसे सिद्धि, अमरता और श्रीहरि की दासता आदि सब कुछ मिल जाता है। स भवेत सिद्ध कवचौ दश लक्षम जपेत्तु यः यो भवेत सिद्ध कवचः सर्वज्ञः स भवेत् ध्रुवम। अर्थात जो इसका दस लाख जप करता है उसे ये कवच सिद्ध हो जाता है और जो सिद्ध कवच होता है वह निश्चय ही सर्वज्ञ हो जाता है। इदम कवचमज्ञात्वा भजेत कृष्णं सुमन्दधि कोटिकल्प प्रजप्तोपि न मंत्रः सिद्धिदायकः। अर्थात परंतु जो इस कवच को जाने बिना श्री कृष्ण का भजन करता है उसकी बुद्धि अत्यंत मंद है, उसे करोड़ों कल्पों तक जप करने पर भी मंत्र सिद्धिदायक नहीं होता। गृहीत्वा कवचं वत्स महिम निक्षत्रियां कुरु त्रिसप्तकृत्वो निशंकः सदानंदो वलीलया। अर्थात वत्स, इस कवच को धारण करके तुम आनंद पूर्वक निशंक होकर अनायास ही इक्कीस बार पृथ्वी को क्षत्रियों से शून्य कर डालो। राज्यम देयम शिरोदेयम प्राणादेयाश पुत्रक एवं भूतम च कवचम न देयम प्राण संकटे। अर्थात प्राण संकट के समय राज्य दिया जा सकता है, सिर कटाया जा सकता है, प्राणों का परित्याग भी किया जा सकता है, किंतु ऐसे कवच का दान नहीं करना चाहिए। इति श्री ब्रह्मवैवर्ते महापुराणे तृतीये गणपति खंडे नारद नारायण संवादे परशुरामाय श्री कृष्ण कवच प्रदानम नामैक त्रिशतमोऽध्यायः।
नमो नारायण।